हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप? लास्ट में हमने एक डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन देखा था। ए क्या था? ए एम्पलीट्यूड था जो कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल थी from its mean position. Omega angular frequency थी और phi initial phase. Initial phase क्या रिप्रेजेंट करता है? इनिशियल position ऑफ पार्टिकल। तो अब देखो बच्चों, ये x position बताता है मुझे पार्टिकल की एट एनी टाइम टी। हम यहाँ पर टी की वैल्यू चेंज करते जाएंगे तो वैसे वैसे ये साइन की वैल्यू चेंज होती जाएगी और उसी टाइप से हमारे x की वैल्यू भी चेंज होती जाएगी। इसका differentiation with respect to time हमें देगा velocity. तो d by d t of x is equals to d by d t a sine omega t plus phi. ये तो हो जाएगा velocity v as a function of time. अब a तो एक कांस्टेंट है, बाहर निकाल दिया हमने। साइन का डिफरेंशिएशन हो जाता है cos omega t plus phi. Chain rule use करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास में ओमेगा टी का ओमेगा और फाई का जीरो, क्योंकि फाई इनिशियल फेज है जो कि कांस्टेंट होगा। तो हमारे पास में velocity as a function of time a omega cos omega t plus phi. Okay, इसे हम फिर से डिफरेंशिएट करते हैं विद रेस्पेक्ट टू टाइम, तो हमें क्या मिलेगा? acceleration. तो acceleration as a function of time. A omega इस बार कांस्टेंट है तो ए ओमेगा को बाहर निकाल दिया। कॉस का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन, तो ये हो गया minus sine omega t plus phi. अब चेन रूल यूज करके हम अंदर वाले को डिफरेंशिएट करेंगे तो आ जाएगा ओमेगा प्लस जीरो। तो इस बार acceleration as a function of time minus a omega square sine omega t plus phi. इस इक्वेशन को मैं एक डिफरेंट तरीके से भी लिख सकता हूँ। माइनस कॉमन लिया, ओमेगा स्क्वायर कॉमन लिया, अब बचेगा a sine omega t plus phi. ये जो ब्रैकेट के अंदर है ये पूरा के पूरा क्या है? position. तो acceleration हो गया माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स। ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस रिलेशन को हमेशा याद रखना। velocity है a omega cos omega t plus phi. Cos theta को साइन थीटा के टर्म्स में हम कैसे लिखते हैं? Cos theta is always equals to one minus sine square theta का रूट। तो यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं a omega one minus sine square omega t plus phi. A को अगर मैं इस रूट के अंदर ले जाऊंगा तो वो ए स्क्वायर बन जाएगा। A square minus a square sine square omega t plus phi. A sine omega t plus phi का होल स्क्वायर है ये, और a sine omega t plus phi हो जाता है x omega a square minus x square. तो velocity as a function of x या फिर position ये होता है। तो हमारे पास जो फॉर्मूलाज है As a function of time इधर लिख देते हैं, as a function of position यहाँ लिख देते हैं। ठीक है, तो ये बेसिक फॉर्मूलाज है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तुम्हें जो भी वैल्यू टाइम की दे दी है उस टाइम की वैल्यू को यहाँ पर रखोगे इन तीनों जगहों पर तो तुम्हें position, velocity, acceleration ये मिल सकता है। और अगर तुम्हें position दी हुई है और तुम्हें velocity और acceleration फाइंड करना है तो ये फॉर्मूलाज यूज कर सकते हैं। चलो कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। X दिया हुआ है 5 sine twenty t plus pi by six centimetre, ठीक है। तो यहाँ पर अगर पूछा जाए कि एम्पलीट्यूड क्या है तो हम बोलेंगे amplitude is equals to 5 centimetre. Angular frequency होगी 20। फ्रीक्वेंसी के लिए हमने रिलेशन देखा था omega equals to 2 pi f, तो यहाँ से आ जाएगा 20 divided by 2 pi which is 10 divided by pi. Initial phase क्या है तो initial phase is equals to pi by six. अब अगर ये पूछा जाए कि what is the initial position तो हम बोलेंगे कि जब t इक्वल्स टू 0 था x क्या था, तो x at t equals to 0 is equals to 5 sine 0 plus pi by six, तो ये हो गया 5 sine pi by six. Pi by six का मतलब होता है 30 डिग्री, तो साइन 30 डिग्री की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, इसलिए हो जाएगा 5 into one by two which is equals to two point five centimetre. ठीक है, इसमें और भी चीज़ें पूछी जा सकती है, जैसे कि velocity क्या है as a function of time. तो हमने देखा था velocity कैसे निकालते हैं, डिफरेंशिएट करके निकालते हैं। किसे डिफरेंशिएट करते हैं, position को। तो x का डिफरेंशिएशन करेंगे, 5 कांस्टेंट है एज इट इज रखा, साइन कॉस में चेंज हो जाएगा, cos twenty t plus pi by six, chain rule लगाकर इसे फिर से डिफरेंशिएट करेंगे तो 20 अलग से आएगा, तो 20, तो ये हो जाएगा 100 cos twenty t plus pi by six. इसे हम वैसे भी सोच सकते हैं कि x is equals to a sin omega t plus phi, तो velocity होती है a की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर, ओमेगा क्या है 20 cos 20 t plus pi by six centimetre per second. अब acceleration की बात करते हैं, तो acceleration as a function of time, फिर से velocity का डिफरेंशिएशन कर दो, या फिर ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं हम minus a omega square sine omega t plus phi, या फिर माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, दोनों से सेम आंसर आएगा। सबसे पहले इससे देख लेते हैं, तो माइनस ए क्या है हमारे पास 5 मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा क्या है 20, 20 का स्क्वायर क्या होता है 400, साइन ओमेगा टी तो 20 t plus pi by six. मतलब इस तरीके से करते हैं तो इस तरीके से क्या आएगा माइनस 20 का स्क्वायर 400 मल्टीप्लाइड बाय एक्स है हमारा 5 sine 20 t plus pi by six. ठीक है, है ना सिंपल। सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ ध्यान रखनी है कि बेसिक फॉर्मूला क्या है। एक बार फिर से ये देख लेते हैं, तो x क्या दिया हुआ था, 5 sine twenty t plus pi by six. तो एम्पलीट्यूड ये है 5 सेंटीमीटर, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ये है 20, इनिशियल फेज पाई बाय सिक्स है, ठीक है। फिर हमसे क्या पूछा था कि इनिशियल position बताओ, तो इनिशियल position मतलब t इक्वल्स टू 0 पर position, तो x की इक्वेशन में t की वैल्यू 0 पुट कर दी। velocity निकालने के लिए हमने क्या किया, डिफरेंशिएशन किया। 5 एज इट इज रहा, साइन का कॉस हो गया, 20 बाहर आ जाएगा, तो 5 into twenty cos omega t plus phi. Next हमने क्या किया, acceleration निकालने के लिए फर्दर velocity को डिफरेंशिएट किया, minus a omega square sine omega t plus phi या फिर minus omega square x put कर दी रेस्पेक्टिव वैल्यूज, तो हमारे पास में ये सॉल्यूशन आ गया। तो बच्चों ये देखो, ये मैंने पूरी टेबल तैयार कर ली है यहाँ पर, जिसमें यहाँ पर एक साइड में फिजिकल क्वांटिटीज़ दे रखी है, ये फॉर्मूलाज दे रखे हैं और इस एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग हर एक इक्वेशन दे रखी है। जैसे x की इक्वेशन जो दे रखी थी वो ये थी, तो इसके अकॉर्डिंग velocity और acceleration की इक्वेशन ये बनेगी। ऐसे ही अगर t इक्वल्स टू 0 पर हम बात करें तो इनिशियल position, velocity और acceleration की वैल्यू। आपके होमवर्क के लिए मैं दो क्वेश्चंस दे रहा हूँ, try to solve these two questions और नेक्स्ट वीडियो में इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आपको इन दोनों इक्वेशंस के लिए फाइंड करना है velocity as a function of time, acceleration as a function of time, position, velocity and acceleration at t equals to 0 और इनिशियली। ठीक है बच्चों, तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। We will discuss these two questions और फिर हम आगे SHM पढ़ेंगे। Thanks for watching.